नमस्कार, मैं दौलत शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं SPN9NEWS। बात करते हैं 2024 के लोकसभा चुनाव की। 2024 का लोकसभा चुनाव पास आते ही जो है देखा गया विपक्षी एकजुटता बढ़ गई और बिहार में 23 जून को बड़ी मीटिंग हुई, जिससे देख बीजेपी की टेंशन कहीं ना कहीं बढ़ गई और तुरंत अमित शाह जो है बिहार पहुंच गए और बिहार पहुंचकर उन्होंने मोदी सरकार के 9 साल में किए गए हुए कार्यों के बारे, बारे में लोगों को अवगत कराया और सीधा-सीधा नीतीश कुमार पर यहाँ निशाना साधा कि नीतीश कुमार तो पलटू बाबू हैं, वो कभी भी जो है अपनी बात से पलट सकते हैं, क्योंकि यहाँ देखा जा रहा है कि विपक्ष एकता का प्रमुख चेहरा नीतीश कुमार बन रहे हैं और सभी नेताओं को उन्होंने इकट्ठा किया और बिहार तक लेके आए। और इस अटकलें लगाई जा रही थी कि इस मीटिंग से पहले आम आदमी पार्टी और कांग्रेस जो है इस पूरी विपक्ष एकता मीटिंग से विमुख हो सकती है और अगर ये दो पार्टियां विमुख होती तो कहीं ना कहीं ये विपक्ष गठबंधन और ये एकता बनती हुई नज़र नहीं आती। लेकिन नीतीश कुमार ने जो है अपनी राजनीतिक चाल चली और सभी को जो है एक मंच पर लेकर आए और इसके बाद से ही माना जा रहा है कि नीतीश कुमार जो है इस पूरे जो कैंपेन होगा 2024 के लिए, जिसमें विपक्ष, विपक्ष के जो लोग हैं, जो नेता हैं, वो एक अपने गठबंधन करेंगे, उसके सूत्रधार कहीं ना कहीं नीतीश कुमार बनेंगे और उसके संयोजक नीतीश कुमार होंगे। और साथ ही साथ नीतीश कुमार अपने आप को एक पीएम फेस के तौर पर भी देख रहे हैं और लगातार जो है दरवाज़ा विपक्ष का खटखटा रहे हैं कि उनको पीएम चेहरा बनाया जाए। लेकिन उनकी पार्टी की तरफ से साफ किया गया है कि अभी पीएम चेहरे पर कोई बात नहीं हुई है, ना ही नीतीश इसके लिए खड़े होंगे। वो जब चुनाव होगा, जब उसमें जीत मिलेगी तो उसके बाद पीएम चेहरा डिसाइड किया जाएगा। लेकिन नीतीश कुमार तो अपने आप को मन में पीएम सोचकर बैठे हुए हैं और लगातार रणनीति बना रहे हैं। और अब अगली मीटिंग जो है 10, 12 या 13 जुलाई को बेंगलुरु में होनी है, जिसमें और भी कई विपक्षी दल शामिल हो सकते हैं, जिसमें साउथ बेल्ट के और विपक्षी दल शामिल होंगे, क्योंकि ये बेंगलोर में बड़ी बैठक होनी है, जिससे जो है साउथ बेल्ट पर पूरा पूरा निशाना साधा जाएगा। क्योंकि कांग्रेस ने अभी हाल ही में कर्नाटक में बड़ा अच्छा प्रदर्शन किया और चुनाव जीते हैं और इस पूरे विपक्ष की जो गठबंधन है उसमें प्रमुखता से कांग्रेस अब दिखाई देने लगी है। और तो हो सकता है कि बेंगलुरु जाके जो है साउथ बेल्ट को यहाँ पर अपने कब्जे में विपक्षी एकता ले, लेकिन यहाँ पर जो है अलर्ट बीजेपी हो चुकी है, उनको चिंता सताने लगी है 2024 की। और अमित शाह बिहार के दौरे पर निकल गए हैं, क्योंकि विपक्षी एकता की शुरुआत बिहार से हुई थी और अमित शाह भी अब बिहार को यहाँ टारगेट करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन देखा जा रहा है कि 2024 पर कहीं ना कहीं भाजपा सरकार फंसती हुई नजर आ रही है, क्योंकि देश में कई ऐसे मुद्दे खड़े हुए हैं जिसको विपक्ष ने पूरी तरीके से <coughs> आड़े हाथ लिया और उस पर अपनी राजनीति की, चाहे वो पहलवानों का मुद्दा हो, चाहे किसानों का मुद्दा हो या अभी हाल ही का मणिपुर का मुद्दा हो, तो लगातार विपक्ष इन मुद्दों पर जो है केंद्र सरकार को घेरता हुआ नजर आ रहा है और केंद्र सरकार भी इसमें कहीं ना कहीं फंस रही है, क्योंकि कई ऐसे फैसले हैं जो केंद्र सरकार को लेने चाहिए थी, इन मुद्दों पर नहीं ले पाए। वो पहलवानों के मुद्दे पर फंस रहे हैं, वो किसानों के मुद्दे पर फंस रहे हैं। लगातार देखा जा रहा है कि केंद्र सरकार की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं और जैसे ही विपक्ष एक हुआ तो यहाँ पर मोदी गवर्नमेंट की जो है माथे की सिकन कुछ ज़्यादा ही बढ़ गई और जिसको देख तुरंत बिहार यहाँ पर अमित शाह भागते हुए नजर आए और वहाँ पर उन्होंने मन भर के जो है विपक्ष की जो है अवहेलना करी और उनके ऊपर निशाना साधा और लगातार जनता को सचेत कर रहे हैं कि नीतीश कुमार पलटू बाबू हैं, वो पलट सकते हैं, वो आपके हित के लिए आखिर क्या काम करेंगे। और लगातार यही 2024 के चुनाव से पहले देखा जा रहा है कि पक्ष विपक्ष के बीच जो है तलखियां तेज हो गई हैं, एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप लगातार तेज हो रहे हैं। और भी ऐसी खबरें जानने के लिए देखते रहिए SPN9NEWS. धन्यवाद।